Hello friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। और आज हम बनाने वाले हैं इस टेस्टी बर्फ़ी को, और ये टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे। इस टेस्टी बर्फ़ी को बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पर 250 ग्राम के करीब गाजर, और गाजर को अच्छी तरह से हमने धुल लिया है। और अब इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में चॉप करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से हमने गाजर को चॉप कर लिया है। अब इसे हम मिक्सर में पीस करके एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पर ले लिया है हमने मावा, और मावा 150 ग्राम के करीब है। यहाँ पे चार से पाँच चम्मच मखाने का पाउडर है और कुछ इस तरह से दरदरा सा हमने इसको पीस लिया है। और इसी के साथ यहाँ पर लिया है 200 ग्राम के करीब बेसन, और ये है ड्राई फ्रूट का पाउडर दो से तीन चम्मच। और यहाँ पर है घी, और घी तीन से चार चम्मच है। ये 50 से 60 ग्राम के करीब होगा। और साथ में ही कुछ कटे हुए dryfruits लिया है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक पैन में हम डालेंगे एक से डेढ़ चम्मच के करीब घी। घी मेल्ट हो चुका है। अब हम डालेंगे बेसन, और बेसन को मीडियम फ्लेम पे हम धीरे-धीरे भुनेंगे। बेसन को हमें लगातार चलाते हुए ही भुनना है ताकि ये चारों तरफ से इक्वली भुन जाए और नीचे से ये जले ना। बेसन को हमें थोड़ा-थोड़ा प्रेस करके भूनते जाना है ताकि इसमें जो थोड़ी बहुत गांठें हैं वो हट जाएं। और इस तरह से भूनते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि बेसन का कलर भी चेंज होना शुरू हो गया है। और ये देखिए यहाँ पर पूरी तरह से बेसन का कलर चेंज हो गया है और अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। जिस तरह से हम लड्डू के लिए बेसन भूनते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से हमें इसे भूनना है। और ये देखिए पूरी तरह से इसका कलर चेंज हो गया है। बस इतना ही हमें भूनना है। और अब हम गैस का फ्लेम करते हैं ऑफ और इसे निकाल लेते हैं। और अब सेम पैन में ही डालेंगे फिर से एक चम्मच घी। और घी डालने के बाद हम डाल देंगे अपने गाजर के पेस्ट को जो हमने मिक्सर में पीस लिया था। और इसे डाल करके हमें अच्छी तरह से भुनना है और इसे भी हम मीडियम फ्लेम पे ही भुनेंगे। और इसे भी हमें चलाते हुए तब तक भुनना है जब तक कि ये घी ना छोड़ने लगे।
और आप देख सकते हैं कि ये ड्राई होना शुरू हो गया है। और आप सोच रहे होंगे कि इसका स्वाद कैसा आएगा, कच्चा सा लगेगा, पर यकीन मानिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगा और बिल्कुल भी कच्चा नहीं रह जाता है, बहुत ही अच्छे से ये पक जाता है। आप एक बार बना करके तो देखिए, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यमी सा बन करके तैयार होता है और पता ही नहीं चलेगा कि आप किस चीज़ का ये बर्फ़ी खा रहे हैं। तो देखिए, इस तरह से हमारा पेस्ट ड्राई हो चुका है और अब हम डालेंगे इसके अंदर मावा। मावा यहाँ पर ठंड की वजह से जम चुका था तो इसको हाथों की सहायता से क्रश करके हम मिला देंगे ताकि ये अच्छी तरह से इसके अंदर घुल मिल करके मिक्स हो जाए। अब यहीं पर ऐड करेंगे हम चीनी, और चीनी यहाँ पर हमने 100 से 150 ग्राम के करीब ऐड किया है और आप अपने मिठास के अनुसार यहाँ पर चीनी ऐड कर सकते हैं। तो अब इसको हम कर लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स। चीनी मेल्ट हो जाने के बाद डालेंगे हम मखाने का पाउडर, और मखाने का पाउडर थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। तो इसी तरह से हमने पूरा मखाने का पाउडर इसके अंदर डाल दिया है और अच्छे से इसको कर लिया है मिक्स। इसे हमें तब तक मिक्स करते हुए कुक करना है जब तक कि ये पैन को छोड़ने ना लगे। अब ये छोड़ना शुरू कर दिया है तो यहीं पर डालेंगे हम बेसन जो हमने भून करके रखा हुआ था। बेसन हमें थोड़ा-थोड़ा डालते जाना है और मिलाते जाना है। और अब हमने पूरा बेसन इसके अंदर डाल दिया है और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इस पूरे प्रोसेस में हमें गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखना है और इसे हम तब तक चलाएंगे जब तक ये पूरी तरह से डो के फॉर्म में ना आने लगे। मिश्रण यहाँ पर पूरी तरह से डो के फॉर्म में आने लगा है और अब हम डालेंगे सबसे आखिर में dryfruits जो हमने दरदरा सा पीस करके रख लिया था, और साथ में ही डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इसके अंदर। और अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से कर लेंगे मिक्स। और फ्रेंड्स, इस मिठाई को जब आप बना करके खाएंगे ना तो इसमें बहुत सारे फ्लेवर्स आते हैं और आप पकड़ ही नहीं पाएंगे ये है आखिर में किस चीज़ का बर्फ़ी। और आप ज़रूर एक बार बनाइए और ट्राई कीजिए, आपको खुद पता चल जाएगा। तो ये हमारा मिश्रण रेडी हो चुका है और अब गैस का फ्लेम करते हैं ऑफ और इसे सेट करने के लिए एक थाली में निकाल लेते हैं। यहाँ पर एक थाली में हमने घी लगा लिया है और इस मिश्रण को इस थाली के अंदर रख करके इसे बराबर से हम सेट कर लेंगे, फैला देंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, तो ज़रूर एक बार ट्राई करें। और देखिए इस तरह से हमने इसे सेट कर लिया है। अब इसके ऊपर लगा देंगे कुछ dryfruits.
आप अपनी इच्छा अनुसार इसके ऊपर dry fruits ऐड कर सकते हैं और इसे फ्रिज में एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। और यहाँ पर एक घंटा हो चुका है और ये हमारा बर्फ़ी पूरी तरह से सेट हो चुका है और इस पे हमने बर्फ़ी का कट लगा लिया है। आप जिस शेप में चाहें उस शेप में आप कट लगा सकते हैं। तो एक आपको निकाल करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी आसानी से निकल आया है और हमारा बर्फ़ी पूरी तरह से परफेक्ट बन करके तैयार हुआ है। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स, आप ज़रूर एक बार ट्राई करें। देखिए ये कितने अच्छे से स्मूथली टूट जा रहा है और जिस तरह से मार्केट की बर्फ़ियाँ होती हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से है ये। और खा करके बताएँ फ्रेंड्स, कमेंट करें कि कैसा लगा आपको। तो यदि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thank you.